इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Melacare Cream 25 ग्राम एक त्वचा संबंधी दवा है जिसका उपयोग मुख्य रूप से मेलामा यानी कि त्वचा पर गहरे भूरे रंग के धब्बे के इलाज के लिए किया जाता है। मेलामा को क्लोस्मा या गर्भावस्था के मास्क के रूप में भी जाना जाता है। यह एक सामान्य त्वचा की स्थिति है जो चेहरे पर भूरे रंग के धब्बे का कारण बनती है। यह पुरुषों की तुलना में महिलाओं में अधिक आम है। फीका पड़ा हुआ यानी कि भूरा भूरा पैच ज्यादातर माथे, ठुड्डी, नाक और गालों पर होता है। Melacare Cream 25 ग्राम में तीन दवाएं होती हैं, अर्थात हाइड्रोक्विनोन यानी कि त्वचा को हल्का करने वाला या ब्लीचिंग एजेंट, मोमेटासोन यानी कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड और ट्रेटिनोइन यानी कि विटामिन ए का एक रूप या रेटिनोइड्स। हाइड्रोक्विनोन त्वचा को हल्का करने वाले एजेंटों के वर्ग से संबंधित है। मेलेनिन यानी कि एक त्वचा वर्णक की मात्रा को कम करके काम करता है, जो त्वचा को काला करने के लिए जिम्मेदार होता है। मोमेटासोन कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के वर्ग से संबंधित है, जो त्वचा की कोशिकाओं के अंदर कार्य करके काम करता है और शरीर में कुछ रासायनिक दूतों की रिहाई को रोकता है, जो लालिमा, खुजली और सूजन का कारण बनते हैं। ट्रेटिनोइन रेटिनोइड्स यानी कि मानव निर्मित विटामिन ए के वर्ग से संबंधित है, जो त्वचा कोशिकाओं के नवीनीकरण को बढ़ाकर काम करता है, जो त्वचा की बाहरी परतों के प्राकृतिक छूटने में मदद करता है। Melacare Cream 25 ग्राम केवल बाहरी उपयोग के लिए है। 25 ग्राम मेलाकेयर क्रीम की थोड़ी मात्रा उंगलियों पर लें और साफ और सूखे प्रभावित जगह पर लगाएं। Melacare Cream 25 ग्राम के नाक, मुंह, आंख, कान या योनि के संपर्क में आने से बचें। कटे, खुले घाव या जले हुए त्वचा क्षेत्र पर न लगाएं। यदि Melacare Cream 25 ग्राम गलती से इन क्षेत्रों के संपर्क में आता है तो पानी से अच्छी तरह कुल्ला करें। कुछ लोगों को त्वचा में दर्द, मुहासे, लालिमा, जलन, जलन, खुजली या त्वचा में चुभन का अनुभव हो सकता है। Melacare Cream 25 ग्राम के इन दुष्प्रभावों में से अधिकांश को चिकित्सकीय ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है और धीरे धीरे समय के साथ हल हो जाते हैं। हालांकि यदि दुष्प्रभाव बने रहते हैं या बिगड़ जाते हैं तो कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें। यदि आपको Melacare Cream 25 ग्राम या किसी अन्य दवा से एलर्जी है तो कृपया अपने चिकित्सक को बताएं। यदि आप गर्भवती हैं, स्तनपान कराती हैं या गर्भावस्था की योजना बना रही हैं तो Melacare Cream 25 ग्राम का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। Melacare Cream 25 ग्राम 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए अनुशंसित नहीं है। त्वचा के छाले या घाव पर Melacare Cream 25 ग्राम न लगाएं।
Melacare Cream 25 gm का उपयोग करते समय धूप में निकलने से बचें क्योंकि यह त्वचा को सूरज की रोशनी के प्रति अधिक संवेदनशील बना सकता है और सनबर्न का कारण बन सकता है। अपनी त्वचा को सनबर्न से बचाने के लिए बाहर जाते समय सुरक्षात्मक कपड़े पहनें और सनस्क्रीन का उपयोग करें। जब तक आपके डॉक्टर द्वारा सलाह न दी जाए, तब तक उपचारित क्षेत्र को पट्टी से न ढकें या न लपेटें। धूम्रपान या आग की लपटों के पास जाने से बचें क्योंकि Melacare Cream 25 gm के संपर्क में आने वाला कपड़ा, यानी कि बिस्तर, कपड़े, ड्रेसिंग, आग पकड़ लेता है और आसानी से जल जाता है। यदि आपको सल्फाइट एलर्जी है, अस्थमा है, तो रोसेसिया यानी कि लालिमा और अक्सर लाल, छोटे, मवाद से भरे धक्कों हैं, चेहरे पर मुहासे, त्वचा का पतला होना, पेरियोरल डर्मेटाइटिस यानी कि मुंह के आसपास की त्वचा की लालिमा और सूजन, जननांग खुजली, चिकन पॉक्स, मधुमेह, जुकाम, अल्सर वाली त्वचा, मस्से, दाद यानी कि एक वायरल संक्रमण जो दर्दनाक दाने का कारण बनता है, एक्जिमा यानी कि खुजली, त्वचा की सूजन या त्वचा की कोई अन्य स्थिति। Melacare Cream 25 gm लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।